जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Ncl research और फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड कंपनी पर बात करेंगे। यह वर्तमान का एक शानदार पेनी स्टॉक है जो आने वाले समय का मल्टी बैगर स्टॉक बनने जा रहा है। इस वीडियो में मैं इसका कंप्लीट analysis करूंगा और analysis के माध्यम से एक एक चीज़ का जवाब आपको आसान भाषा में दूंगा कि यदि आपका इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में है तो आपका आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, क्योंकि लगातार दो तीन सप्ताह से इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जा रहा है और लोअर सर्किट है कि ब्रेक होने का नाम नहीं ले रहा है। तथा अगर आप इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मैं बताऊंगा कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो क्यों करनी चाहिए। इन्हीं सब सवालों के जवाब एकदम आसान भाषा में आपको दूंगा इस वीडियो में। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि यह जो कंपनी है NCL research and financial services limited, यह कंपनी काम क्या करती है, क्योंकि किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको बिजनेस मॉडल समझना बहुत जरूरी होता है। तो यह जो कंपनी है, कंपनी के नाम में फाइनेंशियल लगा है, इससे एक बात तो स्पष्ट है कि कंपनी फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और उसमें भी एनबीएफसी अर्थात नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। और यह कंपनी भले फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करती है लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर से भी जुड़ी हुई है। अब आइए आगे का समझते हैं। कंपनी का मार्केट कैप है नब्बे करोड़ पचहत्तर लाख रुपए, अर्थात यह एक पेनी स्टॉक है और शेयर प्राइस है एक रुपया छप्पन पैसा। आज के दिन का शेयर प्राइस है। डाउन जा रहा है क्योंकि लोअर सर्किट लगा है तो डाउन ही जाएगा। हाई लगा चुका है तीन रुपया दस पैसे का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस यहाँ तक आया है। यहाँ तक आने के बाद इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। क्यों डाउन जाने लगा? क्योंकि इस कंपनी का शेयर प्राइस बहुत अधिक बढ़ गया था। तीन रुपया तो बहुत अधिक नहीं है, लेकिन जहाँ से उठना शुरू हुआ था वहाँ से बहुत अधिक बढ़ गया था। और जब भी कोई स्टॉक का प्राइस बहुत अधिक उठ जाता है तो थोड़ा बहुत टूटता जरूर है, तो वही अभी डाउन हो रहा है। समझेंगे आप कि सितंबर 2021 यानी पिछले साल से सितंबर से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था और पूरे जनवरी 2022 तक लगभग इस कंपनी का ग्राफ अप ट्रेंड में ही रहा। पाँच माह इस कंपनी का शेयर प्राइस लगातार बढ़ते रहा, हालांकि बीच बीच में उतार चढ़ाव आए, लेकिन मैक्सिमम इस कंपनी का ग्राफ अप ट्रेंड में ही रहा। अब इसलिए इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी खूब हुआ, क्योंकि आप समझिए तीस पैसा इस कंपनी का शेयर प्राइस था सितंबर में। तीस पैसा से पाँच माह तक जब शेयर प्राइस वो अप ट्रेंड में रहा तो तीस पैसा से बढ़कर हो गया तीन रुपया दस पैसा। तो जो लोग तीस पैसा पर खरीदे थे तीन रुपया दस पैसा तक आ गए तो प्रॉफिट बुक करेंगे ही, स्वाभाविक है। तो एक तो प्रॉफिट बुकिंग हुआ और प्राइस जब भी किसी कंपनी का बहुत अधिक बढ़ जाता है थोड़ा बहुत डाउन होता है, तो वही इसमें हो रहा है। अब सवाल यह है कि आखिर डाउन कहाँ तक जाएगा, कोई तो लिमिट होगा इसका, तो बिल्कुल लिमिट है। इसका सपोर्ट लेवल है एक रुपया चालीस पैसा, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस जो अभी डाउन जा रहा है अधिकतम एक रुपया चालीस पैसा के आसपास तक आ सकता है, इससे नीचे नहीं जाएगा, इसकी संभावना बहुत कम है, क्योंकि आर एस आई देखिए एकदम इकतीस के आसपास आ गया है और जब भी किसी स्टॉक का आर एस आई तीस के आसपास आ जाता है तो ऑटोमेटिक उसका शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगता है। यहाँ तक आप बात समझ गए। अब हम लोग समझते हैं कंपनी फंडामेंटली कितना स्ट्रांग है, क्योंकि ये तो मोटा मोटी बात हो गई, लेकिन फंडामेंटली स्ट्रांग होना कंपनी का जरूरी है अगर आप लॉन्ग टर्म के नजरिए से कंपनी को देखते हैं तो। तो आइए इसका फंडामेंटल चेक करते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट कुछ दिन पहले ही आए हैं, इसमें कंपनी के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे उसमें कंपनी का रेवेन्यू बत्तीस लाख से बढ़कर इक्यावन लाख रुपया हो गया है। क्वार्टर टू में बत्तीस लाख था जो कि क्वार्टर थ्री में इक्यावन लाख रुपया हो गया, अर्थात रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है। और जब प्रॉफिट की बात करते हैं हम लोग तो प्रॉफिट देखिए बारह लाख से बढ़कर पंद्रह लाख हो गया है, अर्थात तीन माह में करीब करीब तीन लाख का कंपनी को शुद्ध प्रॉफिट हुआ है। तो क्वार्टरली रिजल्ट देखने से तो लगता है कंपनी का कामकाज ठीक चल रहा है। अब बात करें प्रमोटर्स के होल्डिंग की, तो देखिए पेनी स्टॉक है तो इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी ज़्यादा नहीं होती, प्रमोटर सिर्फ दो पॉइंट सेवन नाइन परसेंट ही हैं।
पब्लिक के पास 97.2 प्रतिशत की हिस्सेदारी है। अब जैसा कि मैक्सिमम पेनी share में होता है, पब्लिक के पास ही ज़्यादा हिस्सेदारी होता है और इस स्थिति में जबकि पब्लिक के पास ज़्यादा हिस्सेदारी हो तो उसमें मैनिपुलेशन होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं, क्योंकि ऑपरेटर्स यहाँ हावी होते हैं। लेकिन मैं बार बार कहता हूँ कि हम ऑपरेटर्स से घबराना नहीं है। ऑपरेटर्स ही वो लोग होते हैं जो कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर ऊपर जाते हैं, तो हमें ऑपरेटर्स के साथ मिलकर पैसा कमाना है। और चीज़ देखिए इस कंपनी में, कंपनी के पास रिजर्व है तैंतीस करोड़ का और यह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है, तो ये पॉइंट अच्छा है। और डेप्ट देखेंगे अर्थात कर्जा, तो कर्जा कुछ नहीं, एकदम जीरो कर्जा है इस कंपनी के ऊपर। असेट्स देखेंगे तो बासठ करोड़ का एसेट है और लियाबिलिटी सिर्फ 25 लाख रुपए का है, अर्थात सिर्फ कंपनी को 25 लाख रुपए की संपत्ति ही दूसरों को लौटानी है और यह भी क्वार्टर टू क्वार्टर कम हो रहा है, जबकि एसेट्स लगभग पिछले तीन चार क्वार्टर से यही स्टेबल बना हुआ है, बासठ करोड़ के आसपास ही रह रहा है। तो, तो ओवरऑल अगर बात करें फंडामेंटल की, तो फंडामेंटल में कोई दिक्कत नहीं है। A S M G S M rate से कंपनी बाहर है, बुक वैल्यू के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू है 1.07 और शेयर प्राइस देखेंगे तो 1.56 है, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अभी बुक वैल्यू के आसपास है। जब भी किसी कंपनी का शेयर प्राइस उसके बुक वैल्यू के आसपास हो तो उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए अच्छा टाइम माना जाता है और एनालिस्ट इसको 100% बाई करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं। तो अब अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस मॉडल से भी कंपनी का भी ठीक है, क्योंकि फाइनेंस सेक्टर की कंपनी और जो एन बी एफ सी मैंने कहा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो होती है, खासकर कोरोना के बाद इस तरह की कंपनी का डिमांड काफ़ी बढ़ा है। और इसके अलावा कंपनी टेक्सटाइल सेक्टर से भी जुड़ी हुई है, तो आपको पता है भारत में टेक्सटाइल सेक्टर आने वाले समय में बूम करने वाला है। तो अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी हर एक प्रकार से ठीक है। अगर आप नया है इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो बिल्कुल परफेक्ट टाइम है, क्योंकि आर एस आई अभी एकदम तीस के आसपास है, आप इसमें एंट्री ले ले सकते हैं। और वो लोग जो दो तीन रुपये सुपर बाई किए हैं उनके लिए सलाह यही है कि आप थोड़ा दिन अब इंतजार कीजिए अगर फंस गए हैं तो, क्योंकि लॉस में बेचने का कोई फायदा नहीं है। शेयर बाजार में कमाने आए हैं तो लॉस में क्यों बेचिएगा, बेशक ठहरिए, जब मुनाफा होगा तब बेचकर निकल जाइएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।